हेलो दोस्तों, अगर आप भी कक्षा आते हैं तो लेकर आ चुके हैं भौतिकी शास्त्र यानी फिजिक्स का बिल्कुल ओरिजिनल प्रश्न पत्र, ठीक है। आपका जो पेपर है पचास नंबर का रहने वाला है, ठीक है। बीसे कोड एक सौ सत्तर रहने वाला है, समय मिलने वाला है एक घंटा तीस मिनट, ठीक है। साइंस का, साइंस वालों के लिए पेपर होना भौतिकी का यानी फिजिक्स का। क्लास ग्यारह मासिक परीक्षा अक्टूबर 2024 का। देखिए इसका subjective क्वेश्चन जो है ना वो हमारे सेकेंड चैनल पर मिलेगा, जिसका लिंक ना वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम लगा दिए हैं, तो जाकर आप लोग ना वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। सेकेंड चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए बिना देरी के क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट करते हैं। देखिए जो क्वेश्चन है एक नंबर आपका यहाँ से स्टार्ट है, ठीक है। इसका subjective क्वेश्चन हम सेकेंड चैनल पर अपलोड कर दिए, जिसका लिंक ना वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से चेकआउट करके आप देख सकते हैं, ठीक है। देखिए दिया है यदि A A A vector A into vector B, ठीक है, डॉट जीरो, तो ए बी का मोड में दिया है, तो किसके बराबर होगा, तो ये शून्य के होगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए नंबर इसका ना राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे है दाब प्रवक्ता का बीमीय सूत्र है, तो देखिए दाब प्रवणता का क्या होता है, तो एम एल का स्क्वायर टी के पावर माइनस टू होता है, ठीक है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी नंबर ना इसका ना आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे है, यहाँ पर दिया है वन बटे में यू यू जीरो, ठीक है, माइक्रो इसको बोलते हैं, माइक्रो माइक्रो जीरो या माइक्रो शून्य, और इसका मान पूछे तो क्या हो जाएगा, शक्ति हो जाएगा, ठीक है। किस राशि की बीमा है, तो इस शक्ति की है, तो तीन का क्या हो जाएगा, सी आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे है, निम्नलिखित में किस राशि का एसआई मात्रक के एम स्क्वायर ए के पावर माइनस टू एस के पावर माइनस थ्री लिखा जा सकता है, तो किसका, प्रतिरोध का, प्रेरकत्व का, धारिता का, चुंबकीय फ्लक्स का, तो किसका, तो प्रेरकत्व का, ठीक है। चार का क्या हो जाएगा, बी आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन है, एक पिंड के विस्थापन का समीकरण, ठीक है, एस बराबर A T plus B T का स्क्वायर दिया गया है, तो पिंड का त्वरण, देखिए पिंड का त्वरण क्या होगा ना, तो ए प्लस ना बी हो जाएगा, ठीक है। पिंड का त्वरण क्या हो जाएगा, ए प्लस बी हो जाएगा। कहाँ दिया, ऑप्शन सी में दिया, सी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे है, अगर किसी कण का विस्थापन समय ग्राफ पर, ठीक है, y बराबर एम एक्स प्लस सी निरूपित किया जा सकता है, तो कण गतिशील है। तो कण गतिशील किससे, नियत चाल से, नियत वेग से, परिवर्तन वेग से, नियत संवेग से, नियत वेग से, ठीक है। क्या हो जाएगा, छः का बी आंसर हो जाएगा। चलिए आगे है, यहाँ पर देखिए सदिश i cap plus J cap द्वारा एक्स अक्ष के समानांतर बड़ा बना कोण, ठीक है। तो ये कितना होता है ना, तो आप सभी को पता है कितना होता है, तो नब्बे डिग्री होता है। और नब्बे डिग्री कहाँ दिया, ऑप्शन डी में दिया, तो सात का क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर आगे सदिश वेक्टर एफ बराबर four i minus three J के लंबवत सदिश है, तो कितना है, तो देखिए three i cap minus four J cap, ठीक है, फोर जे कैप, तो क्या हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा, ठीक है।
चलिए आगे है, अगर vector A into vector B बराबर वेक्टर जीरो तथा vector V into vector C बराबर जीरो, तब ए इंटू सी का मान होगा तो कितना होगा, तो ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। नौ का क्या हो जाएगा, ए इसका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, ठीक है। आर त्रिज्या वाले वृत्तीय पथ पर समान चाल से <clears throat> भी एक कण गतिमान है, ठीक है। आधा वक्र पकड़ने में लगे समय ग्राफ का कण का औसत त्वरण क्या होगा, तो क्या होगा, तो भी स्क्वायर बटे में आर, ठीक है, भी स्क्वायर बटे में आर क्या हो जाएगा, दस का ऑप्शन ए आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे है, गुरुत्व के अधीन मुक्त रूप से गिरती हुई वस्तु एक समान होता है, क्या हो जाएगा, वेग हो जाएगा, ठीक है, वेग। ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी इसके आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे आपका क्वेश्चन है, वेग समय ग्राफ और समय अक्ष के बीच का क्षेत्रफल होता है, तो कितना होता है, तो देखिए तय की गई दूरी के बराबर, ठीक है, तय की गई दूरी के बराबर। ऑप्शन क्या हो जाएगा ना, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। चलिए आगे है, किसी पिंड की पर समरूप बल पर लगने वाले कौन सी निम्नलिखित राशि स्थिर है, कौन है, तो गति, ऊर्जा, वेग, त्वरण या संवेग। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा ना, आपका गतिज ऊर्जा हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे है, यदि अभिलंब अभिक्रिया दोगुना कर दिया जाए तो घर्षण गुणांक हो जाएगा। तो देखिए घर्षण गुणांक कितना हो जाएगा ना, तो आधा हो जाएगा। और आधा कहाँ दिया, देखिए तो ऑप्शन ए में दुगुना चौगुना समान आधा, हाँ ठीक है, ऑप्शन डी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे है यहाँ पर पंद्रह नंबर क्वेश्चन, एक किलोग्राम, ठीक है, एक किलोग्राम द्रव्यमान की वस्तु की गति ऊर्जा एक जूल है, तब उसका वेग तो क्या हो जाएगा, one point four M S power one हो जाएगा, ठीक है, यानी कि पंद्रह क्या हो जाएगा, सी आंसर हो जाएगा। चलिए आगे है, एम द्रव्यमान की वस्तु का रैखिक संवेग पी है तो उसकी गति ऊर्जा होगी। तो देखिए आप सभी को पढ़ा है क्या होगी, एम भी का स्क्वायर, और भी के जगह पर क्या दिया, पी दिया, तो एम पी का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, एम पी का स्क्वायर। कहाँ दिया देखिए तो ऑप्शन बी में दिया है, ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे है, द्रव्यमान एम तथा गति भी से चलता हुआ पिंड एक दीवार से लंबवत टकराता है, टक्कर के बाद उसकी गति भी के लौटता है तो दीवार को कर दिया गया संवेग, तो क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे है, समान ताप पर दो बॉल टकराते हैं, संरक्षित भौतिक राशि है, तो कितनी हो जाएगी, तो गति ऊर्जा हो जाएगा, ठीक है, यानी कि क्या हो जाएगा, सी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे है यहाँ पर, ठीक है, ये तो आपको करा ही दिए, पंद्रह कराए थे, सी हो जाएगा, ठीक है, और सोलह करा ही दिए हैं, बी हो जाएगा, ठीक है, सोलह का बी हो जाएगा, और सत्रह बता ही दिए अभी, सत्रह शून्य हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे है यहाँ पर, समान ताप पर दो बॉल टकराते हैं तो संरक्षित भौतिक गति ऊर्जा होगी, अठारह भी करा दिए, ठीक है। चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, उन्नीस नंबर यहाँ पर है, एक गोला, ठीक है, गेंद के चौंसठ सेंटीमीटर ऊंचाई से गिराने पर छत्तीस सेंटीमीटर ऊंचाई तक उछलता है, तो टक्कर का प्रत्यावस्थान गुणांक है, तो कितना हो जाएगा, तो चौंसठ बटे में छत्तीस, ठीक है, बारह बत्तीस, ठीक है, ये सोलह और छः, फिर ये कटेगा तो आ जाएगा आपका आठ और तीन आ जाएगा, ठीक है, आठ तीन, आठ तीन तो दिया नहीं है, हाँ नौ बटे सोलह हो जाएगा, ठीक है, तो एक बार गुणा करके और फिर उसमें से घटा देंगे, ठीक है, गुणा करके घटा देंगे, नौ बटे में सोलह आ जाएगा, ठीक है, नौ बटे में सोलह आ जाएगा। चलिए आगे है, समान द्रव्यमान की दो कण में से एक स्थिर है, ठीक है, तथा दूसरे त्वरण ए है, तो इसके द्रव्यमान के केंद्र का त्वरण होगा कितना, तो शून्य, ठीक है, शून्य। ऑप्शन क्या हो जाएगा ना, बीस का ए आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे है, एक कण एक्स अक्ष के समानांतर नियत वेग से चल रहा है, मूल बिंदु के सापेक्ष कोणीय संवेग है, तो बढ़ता ही जाता है, ठीक है, इक्कीस का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। चलिए आगे है, एक ठोस गोले तथा एक पतले गोलीय खोखले के द्रव्यमान तथा उनके व्यास के गर्त आघूर्ण बराबर है, तो उनकी त्रिज्याओं का बीच अनुपात है, तो क्या हो जाएगा, तीन अनुपात पाँच हो जाएगा, ठीक है, तीन अनुपात पाँच। कहाँ दिया है, ऑप्शन सी में दिया है, ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। आगे खोखले गोले के भीतर गुरुत्वीय विभव है, तो क्या हो जाएगा, समरूप रहता है, ठीक है, समरूप, ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। चलिए आगे है, एक वलय का द्रव्यमान एम और उसकी त्रिज्या आर है, तो वलय के केंद्र से गुजरते हुए उसके तल के लंबवत अक्ष के परितः इसका जड़त्व आघूर्ण है, तो क्या हो जाएगा, एक बटे में दो एम भी का स्क्वायर, और एम के जगह पर क्या दिया है, यहाँ पर त्रिज्या आर दिया, तो एम आर का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, और कहाँ दिया है, ऑप्शन ए में दिया है, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे, जब दूध को माथा जाता है तो मक्खन अलग होता है, इसका कारण क्या है, तो क्या है, तो घर्षण बल है, ठीक है, ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा पच्चीस का। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। आगे आपका यहाँ पर छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, द्रव्यमान एम के एक पिंड घर्षण अक्ष के परितः एक समान कोणीय वेग ओमेगा के एक्स अक्ष के परितः इसका जड़त्व आघूर्ण आई है, तो इसका कोणीय संवेग तो क्या हो जाएगा, वन आई, ठीक, आई स्क्वायर ओमेगा हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। आगे एक ठोस गोले के बाहर स्थित बिंदु पी के गुरुत्वीय विभव भी बराबर माइनस के जी एम बटे में एक्स है, तो गुरुत्वाकर्षण नियतांक एम गोले के द्रव्यमान है, तो इसमें एक्स का मान, तो बिंदु पी गोले के केंद्र से दूरी हो जाएगा, ठीक है। सत्ताईस का क्या हो जाएगा, सी आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे है, किसी वस्तु का संवेग बीस प्रतिशत बढ़ा दी जाती है तो उसकी गति ऊर्जा में वृद्धि होगी। तो देखिए बीस प्रतिशत बढ़ा दीजिएगा, मान लीजिए वस्तु दो है, ठीक है, उसमें बीस प्रतिशत बढ़ा दीजिए तो बीस दूना के तो चालीस हो गया ना, और ये क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर चौवालीस हो जाएगा, ठीक है। तो वस्तु भी दो गुना बढ़ जाएगी ना, तो बीस दूना के चालीस और दो दूना के चार, तो चौवालीस हो जाएगा। अट्ठाईस का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा।
चलिए उनतीस है, एक ठोस गोले में फिसले क्षैतिज समतल के लुढ़कता है तो इसके गोलीय तथा खोखलीय गति ऊर्जा का अनुपात तो क्या हो जाएगा? पाँच बटे में सात, सी आंसर हो जाएगा। चलिए तीस नंबर क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, पृथ्वी की त्रिज्या आर एवं द्रव्यमान एम है तो गुरुत्वीय त्वरण छोटा जी और बड़ा जी का अनुपात क्या होगा? तो आर स्क्वायर बटे में एम, ठीक है। देखिए इसका subjective question जो है ना हमारे सेकेंड चैनल पर मिलेगा, ठीक है, जिसका ना लिंक ना वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम लगाते हैं, ठीक है, आप लोग जाकर वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो। आशा करता हूँ आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दिए होंगे।